Hello guys, LearnifyIQ के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अविनाश प्रताप सिंह और हम इस सीरीज़ में environment पढ़ रहे हैं। हम अभी तक environment की एनसीईआरटी पढ़ते आए हैं और आज से हमारा रेफरेंस बुक का अपना सफ़र शुरू होता है। तो मतलब आज से हम environment को बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे। तो रेफरेंस बुक में आप कौन-कौन सी बुक रेफ़र कर सकते हैं? एक तो ये है PMF IAS की, और दूसरी एक बहुत जो टॉपर्स पढ़ते हैं वो है शंकर आईएएस, शंकर आईएएस की environment की। हालांकि मैंने भी दोनों पढ़ी है, बट, अ, ये वाली बुक मुझे ज़्यादा कलरफुल लगी। कलरफुल इन द सेंस कि इसमें फ़ोटोज़ और ग्राफ्स बहुत अच्छे से बनाए गए हैं कलर के वे में, तो पढ़ने में ईजी है। तो अगर आपने शंकर आईएएस पहले से पढ़ रखी है तो फिर इसी बुक को पढ़िए, और अगर आपने अभी तक नहीं शुरू किया है environment किसी रेफरेंस बुक से तो आप PMF IAS की ये बुक खरीद सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं lecture. तो अब हम देख लेते हैं environment क्या है। पहली हमारी डेफिनेशन environment की है, तो इसको देख लेते हैं। बेसिकली यहाँ पे हम, मैंने दो डेफिनेशन डाल दी हैं, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं अपने आंसर राइटिंग में, कोई एक। So basically environment is everything that surrounds and influences an organism और a system. It includes both living and non living things as well as physical and chemical condition that affect them. तो किसी भी ऑर्गेनिज्म के अराउंड सब कुछ जो चीज़ें हैं, both physical as well as chemical factors भी, वो सारे उसके ऑर्गेनिज्म के environment का फॉर्मेशन करते हैं। हमने इसी टाइप की सिमिलर डेफिनेशन देखी थी, एनसीईआरटी में दी हुई थी, लेकिन यहाँ पे एक एक्स्ट्रा है कि सिस्टम भी हो सकता है। सिस्टम मतलब सिस्टम से यहाँ पे ताल्लुक़ है कि कोई अगर लैंड है कहीं का, वहाँ पे हो, हो सकता है कोई जानवर ना हो या फिर इंसान ना हो, बिना कोई ऑर्गेनिज्म के भी environment होता है उस सिस्टम का, है ना। डेजर्ट हो गया, डेजर्ट का अपना environment है। फिर ऐसे ही अलग-अलग आप देख सकते हैं, कहीं भी किसी भी एक सिस्टम में भी environment हो सकता है, इंडिपेंडेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म कंडीशन। फिर हमारी दूसरी डेफिनेशन जो है, environment is a natural component in which biotic and abiotic factors interact among themselves and with each other. These interactions shape the habitat and ecosystem of organism and ecological community. तो एक डेफिनेशन ये भी है कि environment एक ऐसा नेचुरल कंपोनेंट है जहाँ पे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स इंटरेक्ट करते हैं, एक तो खुद में करते हैं और एक दूसरा आपस में भी करते हैं। तो इस डेफिनेशन को भी आप environment की यूज़ कर सकते हैं। फिर कंपोनेंट ऑफ environment क्या-क्या होते हैं? दो कंपोनेंट हैं हमारे, बायोटिक और एबायोटिक। बायोटिक कंपोनेंट्स में सारी लिविंग थिंग्स आ जाएंगी, जैसे प्लांट्स, एनिमल, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गए। और एबायोटिक कंपोनेंट्स में ऑल नॉन लिविंग थिंग्स आ जाएंगी, जैसे वाटर हो गया, एयर, सॉइल, रॉक, मिनरल्स। तब हम आगे चलते हैं।
अब हमारी डेफिनेशन है हैबिटेट की, तो देख लेते हैं हैबिटेट क्या है। तो habitat is physical environment in which an organism lives. तो इसको basically address of the organism कहते हैं। इस फैक्ट को याद रखने की ज़रूरत है क्योंकि एमसीक्यू में ये पूछ सकते हैं कि what is an address of organism. तो आप बोल सकते हो कि हैबिटेट है, हैबिटेट है जो किसी ऑर्गेनिज्म का एड्रेस बेसिकली बताती है कि वो ऑर्गेनिज्म रहता कहाँ है। जैसे हमारे पास पोलर बियर है, पोलर बियर, तो पोलर बियर पोलर एरिया में रहता है, है ना। पोलर एरिया जिसकी हैबिटेट है, आर्कटिक हो गया, है ना, आर्कटिक का रीजन, आर्कटिक की जो आइस मेल्ट हो रही है उससे थ्रेट हो रहा है पोलर बियर की लाइफ को, है ना, ग्लोबल वार्मिंग के कारण। तो इसीलिए पोलर बियर की हैबिटेट दूसरी है। ऐसे ही हर जो हर जो एनिमल स्पीशीज़ है उसकी डिफरेंट डिफरेंट हैबिटेट होती है। तो बेसिकली वो उस जानवर की या ऑर्गेनिज्म की एड्रेस हमको बताता है। तो ये कई हैबिटेट एक साथ मिलके environment का फॉर्मेशन करते हैं। तो environment साइज़ में सबसे बड़ा है environment, क्योंकि ऑलमोस्ट पृथ्वी का सभी एरिया इसमें आ जाता है। वैसे तो हम ऑर्गेनिज्म के रेफरेंस में भी environment देखते हैं, बट इन जनरल सेंस में भी बात करें तो अर्थ का environment जो होता है उसमें सब कुछ कवर हो जाएगा। तो कई छोटी छोटी हैबिटेट अलग अलग स्पीशीज़ की मिल के environment का फॉर्मेशन करती हैं। फिर कुछ हैबिटेट्स देख लेते हैं, जैसे डेजर्ट की एक हैबिटेट है, फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड है, सवाना है, स्क्रब लैंड है, सबटरेनियन है, वेटलैंड है और मरीन। तो इन सब हैबिटेट में अलग अलग स्पीशीज़ ऑफ एनिमल्स पाई जाती हैं, एनिमल, बर्ड्स अलग अलग। इसीलिए कुछ स्पीशीज़ जो ग्रासलैंड में मिलेंगी वो शायद हमें वेटलैंड वाले एरिया में ना मिले, कुछ जो मरीन एरिया में स्पीशीज़ मिलेंगी वो और शायद किसी और हैबिटेट में ना मिले। तो इसीलिए हैबिटेट किसी हर ऑर्गेनिज्म का अलग अलग हो सकता है और कई ऑर्गेनिज्म एक साथ एक ही हैबिटेट को शेयर भी कर सकते हैं, नॉट एग्जैक्टली एक सेम पॉइंट में, बट अगर जैसे ग्रासलैंड को लेंगे, ग्रासलैंड अगर एक हैबिटेट हम मान रहे हैं तो इसमें कई सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म आ जाएंगे जो सिर्फ ग्रास ग्रासलैंड में ही पाए जाते हैं। अब आगे चलते हैं, अब डिफरेंस देख लेते हैं कि हैबिटेट और environment में डिफरेंस क्या है। So basically habitat always have life in it, तो मतलब हैबिटेट में हमेशा लाइफ होगी, लेकिन environment के केस में ये रूल अप्लाई नहीं होता। मतलब environment में हो सकता है कि कोई लाइफ हो और हो सकता है कि लाइफ ना भी हो, मतलब बिना लाइफ के भी environment as a system exist करता है। तो इसको आप कह सकते हैं कि all habitats are environment but all environments are not habitat, है ना। फिर इसके बाद हमारी नेक्स्ट डेफिनेशन है इकोसिस्टम की। तो इकोसिस्टम की सबसे बेटर और सबसे बेस्ट डेफिनेशन यही है कि it is a functional unit of nature. ये नेचर की, हमारे हमारे environment की एक फंक्शनल यूनिट है जहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म आपस में इंटरेक्ट करते हैं और उनके जो फिजिकल environment है उससे इंटरेक्ट करते हैं। तो इससे जो फंक्शनल यूनिट बनती है नेचर की उनके इंटरेक्शन से, उसको हम बोलते हैं इकोसिस्टम।
जैसे फ़िश है तो एक छोटी फ़िश दूसरी फ़िश को खा रही है, या वहाँ के प्लांट्स को फ़िश खा रही हैं, है ना। तो ऐसे जो पूरा आपस में इंटरेक्शन है इनका और जो पानी के साथ इनका इंटरेक्शन है वो पूरा एक फंक्शनल सिस्टम बनाता है। फंक्शनल सिस्टम नहीं होता तो फ़िश सर्वाइव भी नहीं कर पाती, मतलब वो सिस्टम फंक्शनल है इसीलिए फ़िश की पॉपुलेशन भी बढ़ती रहती है, प्लांट्स की भी पॉपुलेशन बढ़ती रहती है। तो इसीलिए एक्वेटिक सिस्टम कह सकते हैं, ये एक फंक्शनल है, इसीलिए वो एक इकोसिस्टम है, एक्वेटिक इकोसिस्टम जिसको बोलते हैं। तो basically it is a functional unit of nature. और ये एमसीक्यू में आ सकता है कि what is called as functional unit of nature, है ना। इसको याद रखना है कि इकोसिस्टम है इसका आंसर। फिर इस इकोसिस्टम के कई साइज़ हो सकते हैं, लेकिन यूजुअली जो होता है ये स्पेसिफिक और लिमिटेड स्पीशीज़ के लिए होता है। जैसे एक्वेटिक इकोसिस्टम है तो वहाँ पे मरीन से स्पेसिफिक लाइफ वाले एनिमल्स मिलेंगे आपको, है ना। मैमल्स भी होते हैं जैसे व्हेल और ये सब हो गई, और उसकी जगह फिशेस भी मिलती हैं हमको। अब आगे चलते हैं हम। तो यहाँ पे आप पॉन्ड का इकोसिस्टम देख सकते हैं। यहाँ क्या डक है आपको दिख रहा है, यहाँ डियर है जो पानी पीने आता है, बुफेलो या काऊ है, है ना। इस पानी के अंदर फिशेस भी होंगी। तो इन सब, ये सब आपस में इंटरेक्ट करती हैं तो एक फंक्शनल यूनिट बन जाती है ये पूरा यहाँ पे, मतलब अच्छे से सर्वाइवल हो रहा है। तो इसीलिए इसको हम पॉन्ड इकोसिस्टम बोलते हैं। Pond ecosystem is a sub group या फिर sub type of aquatic ecosystem. ये एक्वेटिक इकोसिस्टम है जिसमें ओशन वाला भी आता है, पॉन्ड वाला भी आता है, तो इसका एक सब टाइप है। तो मेजरली हमारे कैसे क्लासिफिकेशन है, एक्वेटिक इकोसिस्टम है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, इसमें कई टाइप के आते हैं। और उसके बाद हमारा जैसे ये फॉरेस्ट इकोसिस्टम भी है, ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम का ही सब सब टाइप है। तो अब आगे चलते हैं हम। तो इसके बाद अब हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ इकोसिस्टम है। तो हम इकोसिस्टम को दो कैटेगरी में मेजरली क्लासीफाई कर सकते हैं, एक टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो गया और एक एक्वेटिक। फिर इसके छोटे सब टाइप भी होते हैं, जैसे मैंने पॉन्ड का बताया था एग्जांपल कि पॉन्ड इकोसिस्टम जो है पॉन्ड का, वो एक एक्वेटिक इकोसिस्टम का सब टाइप है। जैसे फॉरेस्ट का इकोसिस्टम, ग्रास लैंड हो गया, डेजर्ट हो गया, ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के एग्जाम्पल्स हैं। एग्जाम्पल कह लीजिए या फिर उसका एक सब टाइप कह लीजिए, मतलब छोटा एक रूप। और पॉन्ड और लेक, वेटलैंड, रिवर, एस्टुअरी, ये सब एक्वेटिक इकोसिस्टम के एग्जाम्पल्स हैं। फिर क्रॉप फील्ड और एक्वेरियम जो होता है हमारा, वो ह्यूमन मेड इकोसिस्टम का एग्जाम्पल है। तो ये भी हमने देख लिया। अब यहाँ पे एक फ़ोटो दी हुई है, बुक में ही है PMF IAS की, ये उसी से मैंने ली है। तो बेसिकली इसमें क्लासिफिकेशन की एक बढ़िया फ़ोटो बना दी गई है। तो आप देख सकते हैं कि नेचुरल इकोसिस्टम है, फिर इधर मैन मेड इकोसिस्टम है, फिर नेचुरल में टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, एक्वेटिक इकोसिस्टम है, और ये फर्दर डिवाइड है। तो आप इसको पढ़ सकते हैं, इसमें कुछ एक्सप्लेन करने वाला नहीं है। तो हम आगे चलते हैं।
तो अब ये हमारे पास एक क्वेश्चन है UPSC प्रीलिम्स का 2015 का, जो कहता है कि which of the following is the best description of the term ecosystem. अब इकोसिस्टम का बेस्ट डिस्क्रिप्शन पूछ रहा है। बेस्ट डिस्क्रिप्शन से मतलब ये होता है कि एग्जैक्ट डेफिनेशन के आसपास की डेफिनेशन आपको दे देगा वो कंफ्यूज करने के लिए, फिर उसमें बोलेगा इन सब में बेस्ट बताओ, तो आपको बेस्ट ढूंढना है। तो अब इसके वो देख लेते हैं ऑप्शंस हम। तो हम पहला ऑप्शन देख लेते हैं, community of organism interacting with one another. तो ये बस नहीं है, ये हाफ डेफिनेशन है, पूरी नहीं है। फिर part of earth which is inhabited by living organism, ये भी डेफिनेशन नहीं है, ऐसी कोई डेफिनेशन हमने नहीं पढ़ी थी इकोसिस्टम के केस में। थर्ड हमारी ऑप्शन है community of organism together with the environment in which they live. हाँ, तो हमने ऐसी ही डेफिनेशन एक पढ़ी थी कि फिजिकल कंपोनेंट का इंटरेक्शन और जो एनिमल्स है या ऑर्गेनिज्म है उनका आपस में इंटरेक्शन, तो काइंड ऑफ ये डेफिनेशन है। अब आगे भी देख लेते हैं, the flora and fauna of geographical area, तो ये भी रही हैं। तो बेसिकली हमारी जो बेस्ट डिस्क्रिप्शन है इकोसिस्टम का, ये ऑप्शन सी में मिलता है। तो इसी तरीके से हमारा ये आंसर निकलता है। अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है लिमिटिंग फैक्टर्स का। तो बेसिकली लिमिटिंग फैक्टर क्या होता है? लिमिटिंग फैक्टर जैसे नाम से आपको पता चल रहा है कि it is anything that constraint a population size और स्लोज और स्टॉप it from going. तो कोई भी पॉपुलेशन साइज़ प्लांट की भी हो सकती है, है ना, या एनिमल्स की हो सकती है। तो किसी भी पॉपुलेशन साइज़ को लिमिट करना या फिर स्लो कर देता है, वो सारे जो फैक्टर्स हैं उनको हम लिमिटिंग फैक्टर बोलते हैं। मतलब ऐसे फैक्टर हैं जिनकी वजह से पॉपुलेशन उस एरिया की इफेक्ट पड़ सकती है। एग्जाम्पल्स ऐसे हमारे हो सकते हैं कि बायोटिक एग्जाम्पल कैसे हैं, फूड, कि अगर किसी एरिया में फूड नहीं है तो वहाँ से सारे जानवर चले जाएंगे दूसरे एरिया में, तो वहाँ की पॉपुलेशन कम हो जाएगी, राइट। फिर मेट्स, मेट अगर नहीं है तो भी चले जाते हैं। कंपटीशन अगर बहुत ज़्यादा है किसी एरिया में, वहाँ पे भी पॉपुलेशन डिक्लाइन होना लगता है। तो इस तरीके से कई लिमिटिंग फैक्टर्स हैं। अब इनको एक एक करके हम डिटेल में देख लेते हैं कि कैसे कैसे उनका इफेक्ट पड़ता है। तो हमारा पहला लिमिटिंग फैक्टर है लाइट। तो लाइट आपको पता होगा कि सर्वाइवल ऑफ प्लांट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, और एनिमल्स को भी लाइट चाहिए होती है। अगर लाइट नहीं होगी तो टेम्परेचर बहुत डाउन हो जाएंगे और लाइफ जो है अर्थ में सस्टेनेबल नहीं हो पाएगी। तो spectral quality of solar radiation is essential for life. The UV component of spectrum is harmful to many organism. ये ओजोन का डिप्लीशन जो हुआ है उसके कारण क्या होता है कि जो हार्मफुल यूवी रेज हैं हमारी सन की, वो डायरेक्टली अर्थ में आ जाती हैं पोल्स के थ्रू। तो अभी सिर्फ जैसे हमारा ये अगर अर्थ है तो ये पोलर एरिया में बस ओजोन डिप्लेशन हुआ है थोड़ी सी, अब ये भी कम, ओजोन होल कम होता जा रहा है। तो इससे हार्मफुल रेडिएशन डायरेक्टली आ जाती हैं। ये हार्मफुल रेडिएशन भी इफ़ेक्ट करती हैं किसी एरिया की पॉपुलेशन को। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कैंसर होने लगेगा लोगों को, या और भी अलग बीमारियाँ वहाँ के प्लांट्स में भी सर्वाइव नहीं कर पाएँ। तो ये सारे वहाँ की जो पॉपुलेशन साइज़ है उसको कम कर देंगे या फिर ग्रो करने से स्टॉप कर देंगे। फिर दूसरा हमारा लिमिटिंग फैक्टर है रेनफॉल। अब रेनफॉल कम होती है वहाँ पे, जैसे डेजर्ट बन गया, अगर रेनफॉल कम होती है तो वहाँ पे भी प्लांट्स और एनिमल कम हो जाते हैं। रेनफॉल बहुत ज़्यादा होती है तो वहाँ पे फ्लड हो जाएगा। तो उस केस में ये दो, ये भी लिमिटिंग फैक्टर है, मतलब वहाँ पे कम ज़्यादा होने से इसके लोगों की और प्लांट्स की स्पीसीज़ के नंबर्स पे इफेक्ट पड़ता है। इसी तरीके से टेम्परेचर है। अब टेम्परेचर में भी एक कॉन्सेप्ट है यूरी थर्मल और स्टेनोथर्मल का कॉन्सेप्ट। तो इसको देख लेते हैं क्या होता है। Few organism can tolerate and thrive in wide range of temperature while most are restricted to narrow range of temperature. तो कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे कुछ ऐसे एनिमल्स होंगे जो वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर को सर्वाइव कर लेते हैं या फिर सह लेते हैं या उसमें सर्वाइव कर सकते हैं या थ्राइव कर सकते हैं, तो हम उनको बोलते हैं यूरी थर्मल। यूरी थर्मल। तो जहाँ जहाँ जिन वर्ड के आगे यूरी लिखेगा उसमें वो वाइड रेंज को दिखाता है, वाइड, वाइड रेंज। और जहाँ जहाँ स्टेनो लगता है आगे वो नैरो रेंज को दिखाता है। स्टेनोथर्मल कौन से, कौन से जानवर होते हैं? जैसे हमारी फिशेज़ हैं, फिशेज़ यूजुअली स्टेनोथर्मल होती हैं। क्यों? क्योंकि ओशन में ज़्यादा टेम्परेचर अप डाउन तेज़ी से नहीं होता, इसलिए उनकी कैपेबिलिटी भी और अडेप्टेबिलिटी भी नहीं होती है वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर के चेंज को सहने की, तो हम उनको स्टेनोथर्मल कह सकते हैं। यूरी थर्मल में हमारे ये जो हमारे डॉग्स हो गए, वो गर्मी भी सह लेते हैं, ठंडी भी सह लेते हैं, गाय हो गई हमारे आसपास, या और भी ऑर्गेनिज्म हो गए, ये सारे यूरी थर्मल में आते हैं। फिर एटमॉस्फेयर है इसके बाद हमारा जो अनदर लिमिटिंग फैक्टर है। तो एटमॉस्फेयर कैसे लिमिट करता है? क्योंकि ऑक्सीजन है यहाँ पे। ऑक्सीजन आपको पता होगा कि सर्वाइवल, ह्यूमन सर्वाइवल के लिए एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे आप पहाड़ों के एरिया में, हायर एरिया में जाते जाएंगे, वहाँ पे ऑक्सीजन का कॉन्सेंट्रेशन कम होने लगता है क्योंकि एटमॉस्फेयर थिन होने लगता है। उस कारण से होता क्या है कि बहुत एक, एक रेंज के बियॉन्ड ह्यूमन सर्वाइवल पॉसिबल नहीं है। जैसे माउंट एवरेस्ट में भी जो लोग जाते हैं वो भी ऑक्सीजन का टैंक अपने साथ लेके जाते हैं छोटा सा, ताकि जो ऊपर टॉप में पहुँचे वहाँ पे एक दो मिनट रुकते हैं, वो तुरंत नीचे आ जाते हैं, ताकि ऑक्सीजन ख़त्म होने से पहले वो नीचे आ जाए। अदरवाइज़ आप चक ऊपर जाएंगे चक्कर आ जाएगा, बेहोश हो जाएंगे, फिर डेथ भी हो जाएगी इससे आपकी। तो एटमॉस्फेयर और ऑक्सीजन कितनी है उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। फिर 78% जो नाइट्रोजन है हमारे एटमॉस्फेयर में, ये प्रिवेंट करती है स्पॉन्टेनियस कंबशन। स्पॉन्टेनियस कंबशन का मतलब वही है कि जैसे आपने सुना होगा कि जंगलों में हमारे गर्मी में जब बहुत पड़ती है तो आग लग जाती है।
कोई भी रीज़न हो सकता है, कभी कभी ह्यूमन मेड फायर होती हैं, कभी कभी नेचुरली भी आग आग लग जाती हैं। सपोज़ कहीं पे लाइटनिंग हो हो गई जंगलों में तो वहाँ से आग फैल गई या फिर कोई भी और रीज़न रहा। तो ये जो सेवेंटी एट परसेंट इतनी ज़्यादा मात्रा में नाइट्रोजन है, ये प्रिवेंट करती है स्पॉन्टेनियस कंबशन। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन कम है इसकी वजह से। ऑक्सीजन चाहिए होती है हमको फायर के लिए, इसीलिए जब ऑक्सीजन कम है तो इसीलिए स्पॉन्टेनियस कंबशन उतना ज़्यादा नहीं है अभी। फिर कार्बन डाइऑक्साइड है जो प्लांट्स हमारे लेते हैं। फिर इसके बाद ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी हैं हमारे, जैसे प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड्स, ये भी एनर्जी ट्रांसफ़र के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये भी एक लिमिटिंग फैक्टर है। फिर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में क्या क्या है, कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर हो गया, सल्फर हो गया, नाइट्रेट, फॉस्फेट। अब आप बोलोगे सल्फर, नाइट्रेट, फॉस्फेट का कैसे डायरेक्ट रोल है, तो बेसिकली ये लैंड में पाए जाते हैं, हमारी एग्रीकल्चर के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो जिन एरिया में इनकी कमी होगी या फिर ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा होंगे तो पॉल्यूशन का फॉर्म ले लेंगे, और कम मात्रा में होंगे तो वहाँ पे प्लांट्स ग्रो नहीं करेंगे, इसलिए ह्यूमंस वहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी ये सारे इफेक्ट करते हैं और एक लिमिटिंग फैक्टर की तरह एक्ट करते हैं। फिर एल्टीट्यूड भी है, अभी जैसे मैंने बताया कि एल्टीट्यूड के कारण क्या होता है, वर्टिकल जोनेशन हो जाती है वेजिटेशन की। अब वर्टिकल जोनेशन ऑफ वेजिटेशन का मतलब क्या है, इसको मैं बता देता हूँ। सो बेसिकली होता क्या है कि आप जब समुद्र के पास रहेंगे, सपोज़ करिए इधर इधर वाला एरिया हमारा समुद्र का है, राइट, ओशियन या सी बोल लीजिए। फिर यहाँ से शुरू होता है हमारा लैंड और इधर ऐसे पहाड़ की तरफ जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसे जैसे इसकी हाइट बढ़ती है, ये कुछ ऐसे रहेगा, है ना, ओशियन फ्लोर सबसे नीचे रहता है, फिर माउंटेन की तरफ ये बढ़ता जाता है। तो यहाँ पे नेचर चेंज होता जाता है। यहाँ पे पहले ग्रास लैंड मिलेगा आपको, फिर बिग ट्री मिलेंगे, फिर और आगे जाएंगे तो फॉरेस्ट मिल सकते हैं। ऐसे ही बढ़ते बढ़ते जब यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ कॉनी फॉरेस्ट फॉरेस्ट मिलते हैं पहाड़ों के ऊपर। फिर और ऊपर जाते हैं तो ये ट्री ख़त्म हो जाते हैं, ट्री लाइन हो जाती है जहाँ पे, उसके ऊपर ट्री नहीं मिलते। फिर आपको मॉस मिलेगी थोड़ी थोड़ी, है ना। तो ये सारा ऐसा टुंड्रा वेजिटेशन मिलता है इसके ऊपर। टुंड्रा वेजिटेशन हम पढ़ लेंगे आगे के चैप्टर्स में, उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो बेसिकली क्या होता है, ऐसे जोन्स में डिवाइड हो जाता है, जैसे जैसे एल्टीट्यूड चेंज होता है उस एरिया का, उसी तरीके से अलग अलग स्पीसीज ऑफ प्लांट्स और एनिमल हमको देखने को मिलती है। तो हम आगे चलते हैं। अब अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है buffering capacity of earth. So buffering capacity of earth का मतलब क्या होता है? बफरिंग कैपेसिटी ऑफ अर्थ का बेसिकली मतलब है अर्थ की ability ability to resist pH change in soil and water bodies.
सो बेसिकली आपको पता होगा कि जो हमारा ड्रिंकिंग वाटर होता है उसका पीएच सेवन के अराउंड होता है, और हमारी सॉइल का भी पीएच सेवन के अराउंड रहे तो ही ठीक होता है, अदरवाइज़ तो ये बेसिकली पीएच जब मेंटेन रहता है उसी कंडीशन में हमारी सर्वाइवल पॉसिबल है, अदरवाइज़ ना हम पानी पी पाएंगे ना ही कोई वेजिटेशन ग्रो कर पाएंगे। इसके बाद हमारा नेक्स्ट लिमिटिंग फैक्टर जो है वो है सेलिनिटी। अब आपने यूरी हेलाइन और स्टेनोहेलाइन यहाँ पे देखा फिर से, तो यूरी का हमने जैसे पढ़ा था कि ये वाइड रेंज को दिखाता है, तो यूरी हेलाइन का मतलब होगा कि जो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो वाइड रेंज ऑफ सेलिनिटी को टॉलरेट कर सकते हैं, और स्टेनो का मतलब होता है नैरो रेंज, नैरो रेंज। सो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो नैरो रेंज टॉलरेट करते हैं सेलिनिटी की, उसको हम बोलते हैं स्टेनोहेलाइन। फिर इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो है effects of abiotic components on terrestrial autotrophs. तो टेरेस्ट्रियल ऑटोट्रॉप्स कौन होते हैं? ये होते हैं प्लांट्स हमारे। ऑटोट्रॉप मतलब खुद से जो अपना फूड बनाता है उसे हम ऑटोट्रॉप बोलते हैं, और प्लांट्स होते हैं ये। तो हम देख रहे हैं कि एबायोटिक कंपोनेंट्स का क्या फ़र्क पड़ता है इनमें, प्लांट्स में। तो लाइट का देखिए, लाइट कैसे इफेक्ट करती है। जो एक्सट्रीमली हाई इंटेंसिटी ऑफ जो हमारी लाइट होती है, ये क्या करती है, रूट को ग्रोथ को फेवर करती है more than shoot growth. Shoot growth मतलब रूट आपको ऐसे पता होगा, ये नीचे वाला एरिया होता है ज़मीन के, और ये शूट ऊपर वाली होती है, है ना। तो जब extremely high intensity of light होगी तो रूट ग्रोथ ज़्यादा होगी उस कंडीशन में as compare to shoot growth. तो इसके कारण होगा क्या कि ट्रांसपिरेशन बढ़ जाएगा। ट्रांसपिरेशन कैसे बढ़ जाएगा? ज़्यादा एरिया से पानी लेगा ये रूट आपका और ज़्यादा इवेपोरेशन होगा। तो इसके कारण होता क्या है कि जो हमारी स्टेम होगी ऊपर वो शॉर्ट बनेगी, शॉर्ट स्टेम, स्मॉलर और थिकर लीव्स में होती हैं यहाँ पे। तो जैसे इसका एग्जांपल आपको दिखता है डेजर्ट के एरिया में, डेजर्ट के एरिया में कैक्टस के पेड़ आपको पता होंगे, उसमें लीव्स नहीं होती हैं, कांटे के रूप में होती हैं, और उसमें जो हमारा फोटोसिंथेसिस होता है वो उसकी बॉडी में ही होता है। तो ये ऐसा क्यों है? क्योंकि उसके सर्वाइवल के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर एक्सट्रीमली हाई इंटेंसिटी सनलाइट पड़ेगी तो उस एरिया में पानी ऑब्वियसली कम ही होगा, क्योंकि इवेपोरेशन से मोस्ट ऑफ द वाटर उड़ जाएगा। तो इसीलिए जब ज़्यादा ये रूट बढ़ेंगी तो उस केस में वो सर्वाइव हो कर पाएगा वो प्लांट ऐसी कंडीशन में। अब हम आगे चलते हैं।
नाउ अब जब लाइट इंटेंसिटी कम रहती है, लेस देन मिनिमम, तो plant cease to grow due to accumulation of C O two. इसमें क्या होता है कि जब लाइट, आपको पता है जब सफिशिएंट नहीं मिलेगी तो इसकी फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगी, फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो ये एक्यूमुलेट होता रहेगा बॉडी में प्लांट के और प्लांट डिस्ट्रॉय हो जाएगा। और जो हमारे लाइट के स्पेक्ट्रम है, लाइट का स्पेक्ट्रम से मतलब क्या है, आपको पता होगा जो हमारी सन की रेज आती हैं, रेनबो आपने देखा होगा, विबग्योर वाला कॉन्सेप्ट, विबग्योर। तो हमारी जो वाइट लाइट आती है वो इत-, इतने कलर्स में डिवाइड की जा सकती है अगर आप प्रिज्म लगा के देखें या और किसी एक्सपेरिमेंट से। तो इसमें इतने अलग-अलग कलर के स्पेक्ट्रम होते हैं वाइट लाइट के अंदर। तो जो इसमें से रेड लाइट होती है और ब्लू लाइट होती है, सिर्फ यही इफेक्टिव होती हैं फोटोसिंथेसिस में, बाकी और लाइट कोई रोल प्ले नहीं करती। जो प्लांट्स होते हैं ब्लू लाइट में जो उगाए जाते हैं वो स्मॉल होते हैं, रेड लाइट से क्या होता है, इलोंगेशन ऑफ सेल्स। और जो प्लांट्स हमारे यूवी लाइट में ग्रो किए जाते हैं वो ड्वार्फ प्लांट होते हैं। अब आगे चलते हैं हम, अब फ्रॉस्ट का इफेक्ट हम देख लेते हैं। फ्रॉस्ट का इफेक्ट प्लांट्स में क्या होता है। तो बेसिकली जब फ्रॉस्ट पड़ती है ज़मीनों में, फ्रॉस्ट मतलब वो कंडीशन जहाँ पे हमारा सॉइल मॉइस्चर जम जाता है, आइस की एक शीट पड़ जाती है पूरी ठंडी के कारण। सो बेसिकली क्या होता है, जो मॉइस्चर होता है सॉइल के अंदर वो भी जम जाता है, इसके कारण जो हमारी रूट्स हैं उनको पानी नहीं मिलता, इसीलिए उनकी डेथ हो जाती है। फिर स्नो का रोल देख लेते हैं क्या होता है। पहला जो इसका रोल है, स्नो शॉर्ट करती है पीरियड ऑफ वेजिटेटिव ग्रोथ। क्यों? क्योंकि विंटर, विंटर में स्नोफॉल के बाद आप क्रॉप्स नहीं उगा सकते, डिस्ट्रॉय क्रॉप हो जाएंगी। स्नो का एक और काम है, ये ब्लैंकेट की तरह काम करती है। तो हमको लगता है कि जब स्नोफॉल होता होगा तो टेम्परेचर बहुत गिर जाता होगा, लेकिन होता इसके उल्टा है कि जैसे ही स्नो गिरती है ज़मीन में, ये एक ब्लैंकेट की तरह काम करने लगती है और फर्दर टेम्परेचर को गिरने नहीं देती। तो मतलब टेम्परेचर ठंडा तो रहेगा बट उससे नीचे ठंडा नहीं जाता। फिर जो हमारा एक्यूमुलेशन ऑफ स्नो होता है ट्रीज पार्ट में, उसके कारण क्या-क्या होता है कि कभी-कभी हमारे ब्रांचेस टूट जाते हैं वेट के कारण, और कभी-कभी पूरा पेड़ ही गिर जाता है, तो ये भी फ़र्क पड़ता है स्नो से। फिर टेम्परेचर का भी अलग-अलग रोल है। हॉट टेम्परेचर में अलग टाइप की क्रॉप्स उगती है, कोल्ड में अलग, राइट। फिर नाइट्रोजन आपको पता होगा कि प्लांट के सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नाइट्रोजन हमारे environment में बहुत पाई जाती है, 78%, लेकिन ये डायरेक्टली प्लांट्स नहीं ले सकते, डायरेक्टली प्लांट्स नहीं ले सकते। उसमें क्या होता है कि लाइटनिंग होगी जब आसमान से, उस केस में नाइट्रोजन फिक्सेशन होती है, फिक्सेशन, या जो हमारे बैक्टीरिया होते हैं साइनो बैक्टीरिया सॉइल में जो मिलते हैं ये फिक्स करते हैं, इनको हम नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया बोलते हैं। तो इन बैक्टीरिया के कारण नाइट्रोजन हमारी इस फॉर्म में कन्वर्ट होती है जो हमारे प्लांट्स ले सके। अब आगे चलते हैं हम। अब यहाँ पे एक डाई बैक टर्म दिया हुआ है बुक में। डाई बैक का बेसिकली मतलब क्या होता है? तो die back basically progressive dying बोलते हैं इसको। ये इसमें ऐसी कंडीशन होती है, अडाप्टिव मैकेनिज्म है बेसिकली ये, कि जैसे किसी एरिया में ड्रॉट पड़ गई, मतलब सूखा पड़ गया, उस केस में होता क्या है कि जो हमारा प्लांट है ये ऊपर से सूखना शुरू करता है। ऊपर से धीमे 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 सूखते सूखते एक पॉइंट आएगा कि ये वाला पार्ट इसका ऊपर वाला पूरा सूख जाएगा या गिर जाएगा, लेकिन जो इसकी रूट्स रहेंगी वो हमेशा ज़िंदा रहेंगी। तो ये एक एडाप्टिव मैकेनिज्म है। इससे होता क्या है कि जब पानी दोबारा आएगा तो ये प्लांट फिर से निकल के ग्रो कर जाएगा। तो इसी फिनोमिना को जो हम बोलते हैं जो ऊपर से ऐसे सूखना शुरू करता है, इसको डाई बैक बोलते हैं, मतलब ऊपर से बैक साइड से डाई हो रहा है। ये कहाँ कहाँ हमको देखने को मिलता है? सैल के पेड़ में, रेड सैंडर्स और सिल्क कॉटन ट्री में देखने को हमें मिलता है। अब हमारे कुछ बायोटिक कंपोनेंट्स environment के हम देख लेते हैं। जो हमारे प्राइमरी प्रोड्यूसर हैं उनको हम ऑटोट्रॉप्स भी बोलते हैं, क्योंकि वो खुद खाना अपना बनाते हैं। प्राइमरी प्रोड्यूसर के एग्जाम्पल क्या हैं? ग्रीन प्लांट्स, सर्टेन बैक्टीरिया आते हैं इसमें, साइनो बैक्टीरिया आते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी भी आती हैं। तो अब इस, इस टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं बहुत ऑफन कि इनमें से कौन से ऑटोट्रॉप्स हैं, है ना। जैसे साइनो बैक्टीरिया पूछ लिया या ब्लू ग्रीन एल्गी एग्जाम्पल में करके दे दिया। ग्रीन प्लांट्स तो सबको पता होता है इन जनरल, लेकिन ये बैक्टीरिया इनके नाम पता होने चाहिए। और एक्वेटिक इकोसिस्टम में क्या होता है, प्राइमरी प्रोड्यूसर कौन होता है? माइक्रोस्कोपिक एल्गी होती है जिसको हम प्लैंकटॉन बोलते हैं, ये प्राइमरी प्रोड्यूसर होती हैं। और प्राइमरी प्रोड्यूसर हमारे फूड चेन के सबसे बेस का फॉर्म करते हैं यूजुअली। जैसे प्लांट हो गया, प्लांट को डियर ने खाया, फिर डियर को शेर ने खा लिया, है ना। इस तरीके से जो हमारी फूड चेन बनती है उसी तरीके का ये सबसे बॉटम में होते हैं हमारे। फिर इसके बाद हमारे कंज्यूमर, कंज्यूमर है या हेटेरोट्रॉप्स। हेटेरोट्रॉप्स का मतलब है ये अपना फूड नहीं बना सकते, या ये these are dependent on others for their survival. In heterotrophs को हम दो ब्रॉड ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, माइक्रो और मैक्रो कंज्यूमर्स में। तो मैक्रो कंज्यूमर का एग्जांपल देख लेते हैं। इसमें हर्बीवोर्स और प्राइमरी कंज्यूमर हैं, जैसे शीप, रैबिट, ये प्लांट को सबसे पहले प्लांट में फीड करते हैं। फिर सेकेंडरी कंज्यूमर कौन है इसमें?
ये वाले कंज्यूमर हमारे प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाते हैं, जैसे वॉल्व हो गए, वॉल्व्स हो गए, डॉग हो गए, स्नेक। डॉग हमारा जैसे रैबिट पकड़ के खा लेता है, तो ये हमारे सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं। फिर इसके बाद कार्निवोर्स हैं। कार्निवोर्स बोथ सेकेंडरी और प्राइमरी कंज्यूमर्स को खाते हैं, जैसे लायंस हो गए, लायन वॉल्व्स को भी खा सकता है और चाहे तो रैबिट को भी खा सकता है। फिर स्नेक हो गए हमारे। ओमनीवोर्स ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो बोथ प्लांट एंड एनिमल को खाते हैं, है ना। जैसे मैन हो गया, बियर हो गया, पिग एग्जाम्पल इसके हो गए। फिर माइक्रो कंज्यूमर्स में क्या होते हैं, फेगोट्रॉप्स पहला इसमें हमारा टाइप है। तो फेगोट्रॉप बेसिकली एक टाइनी ऑर्गेनिज्म होते हैं that feed on ingesting organic matter और ऑर्गेनिज्म। फिर ऑस्मोट्रॉप्स कौन से होते हैं, जो ऑस्मोसिस की प्रोसेस के थ्रू डिजॉल्व ऑर्गेनिक मैटर पे फीड करते हैं। फिर इसके बाद हमारा है सेप्रोट्रॉप्स और डिकम्पोजर्स। तो सेप्रोट्रॉप्स और डिकम्पोजर बैक्टीरिया और फंगी होते हैं जो हमारे जो डिकम्पोज्ड या फिर जो डेड प्लांट और एनिमल हैं उन पे फीड करके सर्वाइव करते हैं। इनको डेट्रिटस भी बोलते हैं, ऐसी सब्सटेंस को जो डेड होती है, जैसे डेड प्लांट और एनिमल्स हो गए, इन पे सर्वाइव करते हैं। ये मशरूम जैसे हमारा, आपको पता होगा कि लकड़ी कहीं पड़ी रहती है कहीं जंगल में अगर, तो उसमें मशरूम्स निकलने लगते हैं। तो ये सेप्रोट्रॉप्स या डिकम्पोजर का टाइप है। फिर अर्थवॉर्म हो गया इसका एग्जांपल। फिर सर्टेन साइल सॉइल ऑर्गेनिज्म है जैसे नीम नीमेटोड्स, एंथ्रोपॉड्स, है ना, ये सारे ही फीड करते हैं। और ये जितना पूरा मटेरियल रहता है वुड को डिकम्पोज करके सॉइल में बना कन्वर्ट कर देंगे या ऑर्गेनिक मैटर में, ऑर्गेनिक मैटर। इनको हम डेट्रीवोर्स बोलते हैं। ये जो हमारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो डेट्रिटस आइटम में फीड करते हैं, इनको हम डेट्रीवोर्स बोलते हैं। तो हमारा chapter one PMF IAS की environment बुक से इतना ही था। इस पर हमने environment की डेफिनेशन देखी और जो हमारे की कॉन्सेप्ट थे अलग-अलग उनको भी देख लिया और उनका इफेक्ट क्या होता है प्लांट्स में, environment में, फिर इकोसिस्टम की डेफिनेशन भी हमने देखी। तो इसमें इतना ही कॉन्सेप्ट थे। आप लोगों को भी करना है कि चैप्टर खोलना है, एक बार रिवाइज़ करना है बुक से, और उसके बाद आपको ये चैप्टर अच्छे से आने लगेगा। तो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching, और लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नेक्स्ट जो लेक्चर्स आ रहे हैं उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। Thank you and bye.